आज के इस कार्यक्रम में हम देखने वाले हैं कि मिर्गी या हिस्टीरिया के क्या योग होते हैं जन्मपत्रिका में। यदि किसी भी व्यक्ति की जन्मपत्रिका में ग्रहों की वह स्थितियां जो अभी मैं बताने वाला हूं हैं, तो उनको मिर्गी या हिस्टीरिया की संभावना बनती है, उनको रेगुलर डॉक्टर को विजिट करना चाहिए। पहला बिंदु है कि यदि चंद्रमा और राहु एक साथ अष्टम स्थान में बैठे हों तब मिर्गी या हिस्टीरिया हो सकता है। द्वितीय बिंदु है कि अष्टम भाव में कोई पापग्रह हो और चंद्रमा शुक्र के साथ केंद्र में विराजमान हो। अष्टम स्थान में पापग्रह हो, कई पापग्रह हो और चंद्रमा के साथ शुक्र केंद्र में विराजमान हो, तब भी यह रोग हो सकता है। पापग्रह कौन से होते हैं? सूर्य, मंगल, शनि, राहु और केतु। अगला बिंदु है कि राहु लग्न में विराजमान हो और षष्ठ भाव में चंद्रमा हो, तब भी मिर्गी या हिस्टीरिया हो सकता है। अगला बिंदु है कि आठवें स्थान में या फिर लग्न में सूर्य चंद्रमा व मंगल के साथ बैठे हुए हों, तब भी इस रोग की संभावना बनती है। अगला बिंदु है कि शनि और मंगल एक साथ छठवें भाव या आठवें भाव में विराजमान हो, तब भी मिर्गी या फिर हिस्टीरिया हो सकता है। तो इस प्रकार से कौन से ऐसे संबंध हैं ग्रहों के, किस भाव में होने पर, कौन से ग्रह किस भाव में होने पर मिर्गी या हिस्टीरिया हो सकता है, इसको हमने आज संक्षिप्त में जाना। आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।